यूट्टूब में जाकर सिटी न्यूज पलामू को सब्सक्राइब करे वबेल आइटम को दबाकर परमंदल की ताजा ख़बर भाए सबसे पहले सबसे आगे आज पुर्वमंत्री केंतिर पाठी ने कहा कि जब से कॉंग्रेस की कमान युवानितार रहल गांधी के हाथ में गया है तब से राज इसे लेकर जिले के संगठनों में लगाता फिर बदल कर युवाओं के हाथ में संगठन का कमान दिया जा रहा है आगे स्रीतिर पाठी ने कहा कि कभी भी जिले की कमान बदल जी जा सकती है चुकि राज के परदेश सद्यक्ष में संगठन को मजबूत बनाने के लिए लगता पर्यासरत है ऐसे में कॉंग्रेस चाहती है कि संगठन में बुजुर्ग कारिकरता संगठन के युवा कारिकरताओं को सही मार्क दर्सन दे ताकि वे ज्यादा अनर्जी के साथ संगठन को मजबूत बना सके देखे हमरे राष्टी अध्यक्ष अधनियराहुट रांधी जी जब सेथ्यक्ष बने है पूरे देश में संगठन को नया धार देना चाहते है प्रकंट से लेकर के दिधान सभावाइज भी कॉडिनेटर्स बन रहे हैं लोगशब अवाइज भी कॉडिनेटर बन रहे हैं प्रमंडल वाइज चाहते में बच चुके हैं जिलाध्यक्ष को देख रहे हैं कुछ जिलों में जिलाध्यक्षों को भी नया जिलाध्यक्ष बनाने की बाद चल रही है तो एक मजबूत संकटनात्मक्र का मंतर अंदरपाटी का चल रहा है अधनियर एरभॉल-Ghandi Jī के निद्धयश होगा क्या लगता है जैसे कि युवाओं के हाथ में बागदूर जा सकती है, जैसा कि लगातार ही बात आ रही है, कि युवाओं के हाथ में जैसे युवाओं के हाथ में तो बागदूर चली कि युवाओं के हाथ में जैसे युवाओं के हाथ में तो बागदूर चली कि युवाओ उनका साथ सायोग आशिरवाद वैसे नेताओं का पाठी को मिलता रहता है और उनका भी पाठी साथ लेगी लेकिन ज्यादा भाग दोड़ करने के लिए उवां तो लगाएगी जिनकी ओम चालेगी जिनकी जिलादेच के हम बात करें कि इंपा डिस्टिक में तो जिलादेच क विजय चौबे हैं फिर मुस्लिम्स में कैसर जावेद हैं पपुए हैं विवला कुमारी हैं अब हास्वान हैं फिर बहुत सारे लोग हैं कितने लोगों का नावता हैं मतब कभी भी ये पाठी दोर किसी कहा जाजन और नेता है इस अच्छा नाम नहीं लिया जासादा तो म कर रहे हैं लेकिन गुरे राज्य में कुछ जीनों को बदने की बात पार्टी के अंदर छल रही है थोड़ा एक्टिव बदलाव हो और एक्टिव लोग आगया करके काम करें अच्छा चुनाओं से पहले ये नगार निगम चुनाओं से पहले होंगे कि नगार निगम चु झाल झाल